दोस्तों क्या आपने कभी सोचा है कि प्लास्टिक की बोजल पर ये कोड का क्या मतलब होता है या फिर क्या आप जानते हैं कि माचिस की तिल्ली के ऊपर क्या लगा होता है अच्छा दोस्तो आप यह तो जानते ही होंगे कि Google Maps में किसकी आवाज है और वह कुन है जो हमको सभी रास्तों के बारे में बताता है आपने यह सोचा है कि ऐसा क्यूं है नहीं सोचा तो भी आज का महूरत काफी अच्छा है क्योंकि इन सवालों के अलावा भी और भी कई ऐसे एक्टिंग फैक्ट के साथ हाजीरूं एक पार फिर तो बिना माथे पर बट डाले एक भी और थाम लीजिए अपने हाथों में चाय या फिर कोफी का कप और दोस्तो बैठ जाईए अपनी सीट पर अगले कुछ मेंटों के लिए लेकर चलूंगा आपको एक रोमांचक सफर पर तो बिना जरा भी और तेर किये शुरू करते हैं आज का यह एपिसोड फैक्ट नमबर टैन दोस्तो आपने कहीं भी जाते समय गूगल मैप्स की बताता हूं तो दोस्तो गूगल मैप्स पर बोलने वाली एक महिला है और उसका नाम करेंजय को बसन है जो एक उस्टेलिया की है रहने वाली है तो दोस्तो है ना एकमाल का फैक्ट नमबर नाइन दोस्तो क्या आप जानते हैं सिंक वोश में उपर की तरफ एक्ष्टा होल क इसलिए उपर की तरफ एक्ष्टा होल होता है दोस्तों बात कर लेते हैं कि इट का रंग लाली क्यों होता है इट में तत्वों की कुछ ऐसी मादरा होती है जो बहुती अलग-अलग होते हैं इसमें रेट की मादरा 50-70% होती है और अलुमूनियम की 20% और 30% और इसमें मेगनीशियम 1% होता है और लोहा 7% इसलिए कच्ची इट को मजबूत बनाने के लिए इसे भट्टियों में 900-875 के बीच में डिगरी में तापा जाता है इनी तत्वों को मिला कर ही जिसके कारण इट का रंग लाल हो जाता है दोस्तो आपने यह तो सुनाई होगा कि चांद पर जाने वाली पहली महिला ही थी पर क्या आप जानते हैं कि अधार कार्ड भी पहली महिला का ही बना था मैं बात कर रहा हूँ रंजना जी की जी हाँ दोस्तो यही पहली महिला थी जिनका अधार कार्ड बना था वाउ अमेजिंग याद दोस्तो बात कर लेते हैं एक ऐसे फैक्ट के बारे में जो आपको हैरान कर देगा जी हाँ दोस्तो आपने बिल्कुल सही सुना मैं बात कर रहा हूँ वेस्टेंडिज के कैमरन कफी की यही एक ऐसे एकलोते खिलाडी हैं जिन्होंने एक वंडे मैच में बिना विकट लिये बिना रन मारे और बिना कैच किये मैन ओफ दा मैच का अवोर्ड हासिल किया है दोस्तो है ना यह कमाल का फैक्ट फैक्ट नमबर फाइफ दोस्तो आपने यह तो सुनाई होगा कि अगर हम अपने सरीर का हर अंग बेचते हैं तो हमें कितना पैसा मिलेगा अगर आप यह नहीं जानते कि कितना पैसा मिल सकता है अगर आप अपने सरीर का हर अंग बेचते हैं तो दोस्तो आप 45 मिलियन डोलर के मालिक होंगे जिया दोस्तो यानि इंडियेंज रुपीज में 3310 करोड रुपे के अगर आप अपनी बोड़ी का हर पार्ट पीछते हैं नम्बर फूर दोस्तो आपने यह तो सुनाई होगा कि सेर ने कभी सिकार किया या फिर भेड का या फिर बकरियों का पर क्या आप जानते हैं रुडेशियन रिजबैक नसल के कुटे दस्चिन अफरीका में पाले जाते हैं वो भी सेरो का सिकार करने के लिए दोस्तो है ना ये कमाल का फैक्ट नम्बर त्री दोस्तो बात कर लेते हैं कि टायर का रंग काला ही क्यों होता है लाल या पीला क्यों नहीं ऐसा इसलिए होता है क्योंकि रबड का रंग सलेटी होता है इसलिए इसमें कारवन और सलफर मिलाये जाता है ताकि यह बढ़ सके यह ऐसी रिसर्च की गई थी कि अगर सलफर और कारवन को मिलाये जाए तो टायर काफी जाता चलेगा और यह सफल हुआ क्योंकि जो नॉर्मल टायर एक किलो मेटर चलता था उसमें सेलफर और कार्बन मिलाया गया तो वह एक लाक किलो मेटर चलने लगा इसलिए टायर का रंग काला हो जाता है क्योंकि इसमें सेलफर और कारवन मिलाया जाता है दोस्तो अब बात कर लेते हैं कि माचिस की तिल्ले के उपर क्या लगा होता है तो दोस्तो इसके उपर आधुनिक माचिस पर यानी हड़तालीब सतय पर आम तोर पर 25% पाउडर या कांच या अन्य घरसन समगरी होती है और 50% लाल फास फोरस होता है और 5% नूटिलाइजर होता है और 4% कारवन ब्लैक होता है और 16% बांधने की मसीन से बना होता है यानी मैच के उपर के हिस्से पर एक छोटी सी सलफर और इस्ट्रेच एक नूटिलाइजर होती है फैक्ट नमबर बन प्लाश्टिक के नीचे के हिस्से की और इन कोड का क्या मतलब होता है दोस्तो प्लाश्टिक की बोतल को बनाने में कुछ टोक्सिक या जहरीले केमिकल का इस्तिमाल किया जाता है इन केमिकलों का इस्तिमाल एक समान नहीं किया जाता इसलिए बोतल पर कुछ कोड दिये जाते हैं ताकि इन्हें देखकर बोतल का यूज कैसे करना है वो पता कर सकें तो दोस्तो इसी के साथ खतम होता है टोप 10 फैक्ट का यह सफर अगर आपको कोईसा इफैक्ट पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सस्क्राइब भी ताकि आपको आने वाले नए वीडियो का पहले ही नोटिफिकेशन मिल जाए दोस्तो तब तक के लिए अपना और अपने चाहने वालों का ख्याल रखिएगा और वीडियो को पूरा देखने के लिए दिल से सुक्रिया यार